वेल्कूम फ्रेंड्स प्यारे बच्चों आप देखने हैं मेरे यूट्यूब चैनल पुनीश मैयत जिसके अंदर आज हम शुरू करने जा रहे हैं सात्मी कक्षा की वीडियो टॉटोरियल सात्मी कक्षा मी जो पहला अध्याय है मिनित का उसके अंदर है पहला पूर्नांग पूर्नांग चैप्टर को करने से पहले हमें जी पता होना चाहिए कि पूर्नांग होता क्या है इसका मीनिंग क्या है कई बच्चे पूरा chapter solve कर लेती हैं, हर exercise का हर प्रशन हल कर लेती हैं, लेकिन उनको ये पता नहीं चलता के पूर्नांत क्या होता है? अगर कोई उनसे प्रशन पूश ले कि पूर्णांग की परिवाशा क्या है तो उनको नहीं आती तो बेटा किसी भी चेप्टर को करने से पहले आपको जे जिरूर पता होना चाहिए कि जो उसका नाम है उस चेप्टर का वो क्यों रखा गया है उसका मीनिंग क्या है तो हम बात करे हैं पूर्णांग क्या होता है पूर्णांग क्या होती है यह अपना पहला प्रशन बनता है इसके लिए मैं सबसे पहले एक संख्या रिखा बनाता हूँ जिसके बारे में आपने चटी कक्षा में पहले ही सुन रखा होगा इस संख्या रेखा के बिल्कुल बीट में 0 लिखते हैं और इस साइड हम इसको left hand side कहते हैं और इस साइड को right hand side कहते हैं हना इस साइड हम minus के नंबर लिखते हैं और इस साइड हम plus के नंबर लिखते हैं आपने दिखा होगा किसी भी संख्या रेखा पर ऐसे लिखा होता है इसको हम संख्या रेखा बोटते हैं इस संख्या रेखा में जो अंक यहां से शुरू होती हैं ये कौन से अंक हैं सोचके देखो छटी कक्षा में आपको पहले एक आ चुका है कि जो संख्या एक से शुरू होती है एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ इन संख्याओं को क्या बोलते हैं इनको बोलते हैं प्राकित संख्या तो प्राकित संख्या ने को क्यों बोलते हैं मैं थोड़ा सा इस बाद पे भी आप को समझाना जाता हूँ क्योंकि जो हम प्रकृति में चीजों को देखते हैं उनकी जो गिंती है वो हम कैसे करते हैं हम कहते हैं वहाँ एक चीजा है, दो चीजा है, तीन है, चार है, पांच है हमने किसी को ये तोड़ा कहा है कि वहाँ जीरो चीज़े है नहीं कहते न तो ये सारी संख्याई कौन सी थी प्राकृत संख्याईं थी लेकिन अगर हमने किसी को ये बताना हो कि उसके पास कोई भी पेंसिल नहीं है तो हमें इसकी जुरूर्त पड़ेगी हाना इसकी जुरूर्त पड़ेगी तो इस सेट के अंदर हमने जीरो को भी शामिल कर लिया तो अब जो बड़ा सेट बना उसको क्या होते हैं पूर्ण संख्याएं क्लियर सबसे पहले प्राकिर्ति की संख्याएं उसके अंदर जुरूरत पड़ी जीरो की उसको बोलते हैं पूर्ण संख्याएं कई बच्चे क्या कई बाद तो मैं भी गन्फ्यूज हो जाता था इन पूर्णांक और इन पूर्ण संख्याओं के बीच बेटा ये दोनों वर्ड हिंदी के अलग लग हैं ठीक है पूर्णांक और पूर्ण संख्याएं आपने इन में कन्फ्यूज नहीं होना है मैंने अभी आपको पूर्णांक तो बताया नहीं है ये बताने वाला हूँ अब पूर्णांक क्या होते हैं अब जब हम इन पूर्ण संख्याओं में प्लस माइनस करते हैं तो मेरे पैसे लेने निकले निकलेगे के देने निकलेगे लेने मैंने कम है देने मैंने जा रहा है तो इसका हिसाब के आएगा दोर पर paling मैं उसको दूंगा इन नम्रों को हम कैसे लिखते हैं फिर माइनस दो क्लियर अब फिर इन पूर्न संख्याओं के अंदर जब हम इन माइनस की संख्याओं को भी शामिल कर लेते हैं तो पूरा जो बड़ा सैट बन जाता है इनको क्या बोलते हैं? पूर्णा समझ लगी? अब मैं कुछ प्रशन पूशता हूँ आपसे पहला मेरा प्रशन है सबसे चोटी प्राकित संख्या बताएं तो सबसे चोटी प्राकित संख्या इस सैट के बीच आप थोड़ी सी नजर दो माओ तो सबसे चोटी प्राकित संख्या कौन सी आएगी? एक ओके? चलो सबसे बड़ी प्राकित संख्या इस बताएं सबसे बड़ी प्राकित संख्या क्योंकि प्राकित संख्याई एक से जिरू होती हैं और चलती जाती हैं इसलिए सबसे बड़ी प्राकित संख्या हमारे लिए बताना संभब नहीं है फिर है पूर्ण संख्याई सबसे छोटी पूर्ण संख्या बताए जीरो सबसे बड़ी पूर्ण संख्या ये पताना भी संभब नहीं है उसके बाद आता है पूर्णांग सबसे चोटा पूर्णांग बताए अब इस केस पे देखो पूर्णांग इस साइल भी चलते जाती है और इस साइल भी चलते जाती है तो ना तो सबसे चोटा पूर्णन खाम बता सकते हैं, ना सबसे बड़ा पूर्णन खाम बता सकते हैं ठीक, उसके बाद आपसे प्रशन पूछा जा सकता है, क्या सभी पूर्ण संख्याई प्राकत संख्याई हैं देखो सभी पूर्ण पूर्ण के अंदर प्राकर्त है क्या सभी पूर्ण संख्याईं प्राकर्त संख्याईं है अंसर आएगा नहीं क्योंकि पूर्ण संख्या के अंदर एक जीरो पड़ी है जो प्राकर्त में नहीं है ठीक, लेकिन सभी प्राक्यत संख्याईं पूर्ण संख्याओं के अंदर आती हैं, इसलिए सभी प्राक्यत संख्याईं पूर्ण संख्याईं हैं, इसी तरह, सभी प्राक्यत संख्याईं पूर्णाग भी हैं, सभी पूर्ण संख्याईं भी पूर्णाग हैं, लेकिन उल्टा इसका सत्या नहीं है अगर आपको कोई कहे के सभी पूर्णा प्राक्यत संख्याएं है नहीं है क्योंकि पूर्णा आपके अंदर तो ये वाली आ गए जो कि इसके अंदर जा इसके अंदर नहीं है क्लियर अब मेरे को लगता है आपको प्राग्यत संख्याएं पूर्ण संख्याएं और पूर्णाङ इन तिनों के बीच में पूरी clarity होगी होगी ठीक है, कि ये तिनों क्या होते हैं और इन पर काफी प्रशन पूछे जाते हैं वेटा पेपर में श्पेशली एक नंबर में ठीक इसके बाद हम इस पूर्णांग अध्याई की एक्सरसाइज एक पॉइंट एक करेंगे जिसको मैं अपनी अगली वीडियो में लेकर आँगा तो उतना टाइम आप इन पूर्णांग के बारे में अच्छी तरह से पढ़ें अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो अपने फ्रेंज के साथ शेयर करें अपने सातियों को बताएं ताकि उनको भी जादा से जादा लाब दो सकतें धन्यवाद